दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह से आप अपने ज़मीन का ऑनलाइन रसीद काट सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप कर देना है। अगर दोस्तों आप बिहार से हैं तो आपको लिखना है बिहार लैंड रिकॉर्ड। अगर दोस्तों आप मोबाइल में कर रहे हैं तो आपको गूगल क्रोम में करके डेस्कटॉप मोड कर लेना है। राइट साइड में आपको 3 डॉट दिखाई देगा, उस पर आप नीचे डेस्कटॉप मोड में कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, आपको सबसे पहला लिंक देख सकते हैं biharbhumi.bihar.gov.in, इस वेबसाइट पर आपको आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आप बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप यहाँ पर आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों आप अपना लगान जमा कर रहे हैं, आप अपना रसीद काटना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं भू लगान। तो दोस्तों आपको भू लगान पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगा bhulagan.bihar.gov.in, एक न्यू वेबसाइट पर आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं भू लगान, दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, लंबित भुगतान देखें और ऑनलाइन भुगतान करें। तो दोस्तों मैं यहाँ पर ऑनलाइन भुगतान करना चाहता हूँ तो पे ऑनलाइन लगान पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आपकी जानकारी, आपकी ज़मीन का कुछ यहाँ पर डिटेल मांगा जाता है। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर आपको अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना अंचल सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना हलका सेलेक्ट कर लेना है, आपका जो भी हलका है आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको मौजा यानी अपनी गांव सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या वर्तमान। तो दोस्तों ये आपको पता होनी चाहिए जब भी आप ऑनलाइन भुगतान कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आप कैसे पता करेंगे, इसके लिए आप दोस्तों नीचे देख सकते हैं यहाँ पर आपको लिंक दिया गया है। तो दोस्तों इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक न्यू वेबसाइट पर ले जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपना अंचल सेलेक्ट करना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना हलका सेलेक्ट करना है और मौजा सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आपको भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या वर्तमान जानने के लिए इनमें से कोई भी जानकारी आपके पास मौजूद होना चाहिए। जैसे भाग वर्तमान, ये तो हम निकाल रहे हैं। जैसे रेत का नाम, ज़मीन किसके नाम पर है, खाता नंबर आपको पता होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। या फिर आपको दोस्तों आपको अपना प्लॉट नंबर या जमाबंदी संख्या ये पता होनी चाहिए। तो मैं दोस्तों यहाँ पर जमाबंदी संख्या से पता करूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सुरक्षा कोड आपको टाइप करना है और सर्च पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर दोस्तों आपका डिटेल आ जाएगा, रेत का नाम, खाता संख्या, भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या वर्तमान। दोस्तों यहाँ पर रेत का नाम यानी आपका जो भी नाम होगा वो आप यहाँ पर देख सकते हैं और उसके साथ ही आप यहाँ पर भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या वर्तमान यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इसको आपको नोट कर लेना है। अब दोस्तों वापस उसी स्क्रीन पर चलते हैं और यहाँ पर दोस्तों भाग वर्तमान एंटर कर देते हैं और पृष्ठ संख्या वर्तमान। उसके बाद दोस्तों आपको सुरक्षा कोड एंटर कर देना है और दोस्तों खोजे पर क्लिक करना है। जैसे आप खोजे पर क्लिक करेंगे आपका डिटेल यहाँ पर आ जाएगा। रेत का नाम जैसे देख सकते हैं, खाता संख्या, भाग वर्तमान और पृष्ठ संख्या वर्तमान। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखे पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके ज़मीन का सारी डिटेल मौजूद है और यहाँ पर दोस्तों जैसे देख सकते हैं आपका तोजी संख्या क्या है, थाना, मौजा का नाम और आपका पृष्ठ संख्या, हल्का, अनुमंडल, यहाँ पर सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों जब आप नीचे आते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपका कुल राशि, आपका लगान का राशि दिखाई देगा। आपका जितना भी बकाया होगा वो सभी दिखाई देगा। जिस जिस वर्ष का होगा वो वर्ष साथ में यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा कुल 40 रुपये बकाया दिखाई दे रहा है। यहाँ पर वर्ष की बात करें तो दोस्तों 2021, 21-22 और 22-23, 3 साल का बकाया दिखाया जा रहा है। तो दोस्तों हमें इसको पे करना है। तो दोस्तों सिंपली हम क्या करेंगे, और दोस्तों यहाँ पर पिछला भुगतान भी आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। तो आपको अगर आपका कोई रसीद है पिछला खो गया है तो आप यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर 40 रुपये बकाया है, इसको पे करके आपको दिखा देते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको रिमीटर का नाम एंटर करनी है और यहाँ पर दोस्तों मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एड्रेस डाल देनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एग्री टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक कर देना है और यहाँ दोस्तों देख सकते हैं भुगतान संख्या और ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा।
उसके बाद दोस्तों जैसे ही नीचे आते हैं ऑनलाइन भुगतान करें पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके ज़मीन का सारी डिटेल आ जाएगा। डिपार्टमेंट देख सकते हैं, revenue and land reform department, district आ जाएगा, ऑफिस आ जाएगा, ट्रेजरी भी आ जाएगा और यहाँ पर दोस्तों स्कीम का सारे नाम आ जाएगा। तो अकाउंट नंबर देखने को मिल जाएगा जिस जिस अकाउंट में हम पैसा डिपॉजिट कर रहे हैं। दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपका डिटेल देखने को मिल जाएगा जो आपने फिलअप करा है। और दोस्तों पेमेंट डिटेल जब नीचे आएंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं पेमेंट दो तरीके से यहाँ पर डिपॉजिट हो सकता है। एक तो ई पेमेंट के द्वारा जिसे हम नेट बैंकिंग कहते हैं, और दोस्तों एक बैंक में जाकर भी आप पेमेंट जमा करा सकते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करूँगा तो ई पेमेंट पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको बैंक सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर सभी बैंक एक्टिव नहीं है, कुछ ही बैंक है जैसे bank of Baroda, Canara bank, central bank of India, IDBI bank, Indian overseas bank, Punjab national bank, state bank of India और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। तो दोस्तों आप इन्हीं बैंक के माध्यम से ही पेमेंट कर पाएंगे। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कोई भी प्राइवेट बैंक नहीं है। दोस्तों आप इन्हीं बैंक के माध्यम से ही पेमेंट कर पाएंगे नेट बैंकिंग से। अगर आपके पास कोई और बैंक है तो आप नहीं कर पाएंगे। उसके लिए आप दोस्तों payment over the bank counter पर जाकर पेमेंट करा दें। दोस्तों मैं यहाँ पर केनरा बैंक से पेमेंट करूँगा। उसके बाद दोस्तों सबमिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हमारा बैंक का नेट बैंकिंग पर रीडायरेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन पेमेंट के लिए केनरा बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं नेट बैंकिंग के। यहाँ पर दोस्तों आपके सारे चार्जेस दिखाई देगा, कुल 40 रुपये है। और यहाँ पर दोस्तों जिस जिस अकाउंट में पैसे जाएंगे वो डिटेल दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर दोस्तों रेफरेंस नंबर आपका आ जाएगा और डिपॉजिटर नेम आ जाएगा। और उसको बाद दोस्तों आपको पे पर क्लिक कर देना है। आप पे पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों केनरा बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड एंटर करनी है और साइन इन कर देना है। उसके बाद साइन इन होने के बाद दोस्तों आपसे आपका नेट बैंकिंग का ट्रांजैक्शन पासवर्ड पूछा जाएगा। जैसे ही आप एंटर कर देंगे आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको एक रिसिप्ट भी प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों वो रिसिप्ट आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। मैं आपको डिटेल नहीं दिखा सकता, इसलिए दोस्तों मैंने वीडियो को ब्लर किया हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से आपको रसीद मिल जाएगा। इस रसीद को आप प्रिंट निकाल कर रख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो के माध्यम से आपने ऑनलाइन लगान को कैसे जमा करना है, ऑनलाइन रसीद कैसे काटना है, ये आपने सीख लिया होगा। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।